बोली गर्पति भगवाने की इस दिन यानि सकट चौथ वाले दिन निर्जला ब्रत रखा जाता है गणेश जी की पूजा कियाती है और चंद्रमा का दर्शन किया जाता है सकट चौथ की पूजा के समय सकट चौथ का ब्रत कथा का स्रवन करना ज्यूरी होता है इसके स्रवन के बिना ब्रत का फल नहीं मिलता है और ब्रत भी पूरा नहीं होता है ऐसी धार्मिक माननता है ब्रत कथा का स्रवन करने से ही ब्रत के महत्तो का पता चलता है आईए जानते हैं कि सकट चौत की ब्रत कथा क्या है और गणेश जी की पूजा की महिमा क्या है बैसे तो सकट चौत यानि संकट चतुर्थी से संबंधित कई कथाएं प्रचलित हैं आज आपको सकट चोथ पर तिलकुट से संबंधित गणेल जी की एक कथा के वारे में बताते हैं एक समय की बात है एक नगर में एक साहुकार अपनी पत्नी के साथ रहता था वे दोनों पूजा पाठ दानियात नहीं करते थे एक दिन साहुकार नी अपने परोसन के घर गई वहाँ वो पूजा कर रही थी उस दिन सकट चोथ थी साहुकार्णी के परोसन ने सकट चोथ के बारे में पूछा तो उसने बताया आज सकट चोथ का भृत है इस बज़े से गणेज जी की पूजा कर रही है साहुकार्णी ने उससे सकट चोथ भृत के लाप के बारे में जानना चाहा तो परोशन ने कहा कि गणेजी कृपा से ब्यक्तिको फुत्र धन्धान सुहाख सब कुछ राप होता है इस पर साहुकार्मी ने कहा कि वो मा बनती है तो सवा सेर तिलकुट करेगी और सकचोथ ध्रत रखेगी गणेजी ने उसकी मनुकामना फोन कर दी वो गवबती हो गई आप साहुकार्मी की लाजसा बढ़ गई उसने कहा कि उसे बेटा हुआ तो ड्हाई सेर तिलकुट करेगी गणे जी की क्रपा से उत्र हुआ तब उसने कहा कि यदि उसके बेटे का विवाः हो जाता है तो वो सबाप पांस से तुलकुट करेगी गणे जी के आसीरवाद से उसके लड़के का विवाः भी तैं हो गया लेकिन सावकार्णी ने कभी भी ना सकड़ रखा और ना ही तिलकुट किया सावकार्णी के इस आचरण पर गणे जीन ने उसे सबक सिखाने की सोची जब उसके लड़के का विवाः हो रहा था तब गणे जीन ने अपनी माया से उसे पीपल के पेंड पर बैठा दिया अब सभी लोग बर को खोजने लगे वरना मिलने से बिवाह नहीं हुआ एक दिन सावकार्णी की होने वाली बहू सहेलियों संग तुर्वा लाने जंगल गई थी उसी समय पीपल के पेंड पर बैठे सावकार्णी के बेटे ने आवाद लगाई ओ मेरी अर्ध ब्याही एह सुनकर सभी युप्तियां डर गई और भाग कर घर आ गई उस युप्ति ने सारी घटना मा को बताई तब बेसर उसी पेंड के पास पहुके युप्ति की माने देखा कि उस पर तो उसका होने वाला दामाद बैठा है उसने वहां बैठने का कारण पूछा तो उसने अपनी मा की गल्पी बताई उसने तिलकुट करने का और सकट ड्रत रखने का वचन दिया था लेकिन उसे पूरा नहीं किया सकट देव नाराज हैं उन्होंने ही इस सित्थान पर उसे बैठा दिया है एहवाब सुनकर उस युक्ती की मा साहुकार्मी के पास गई और उसे सारी बात बताई तब उसे अपनी गल्पी का एहसास हुआ तब उसने कहा की है सकट महाराज उसका बेटा घर आ जाएगा तो धाई मन का तिर्खुट करेगी गणिव जी ने उसे फिर एक मौका दिया लड़का घर आ गया और उसका विबाह पूण हुआ इसके बाद साहुकार्मी ने धाई मन का तिर्खुट किया और सकट ड्रत रखा उसने कहा की हे सकट देव आपकी महिमा समझ गई हूँ आपकी क्रपा से ही उसकी संतान सुरक्चित है अब मैं सदय तिलकुट करूँगी और सकट ओद का ब्रत रहूँगी इसके बाद से उस नगर में सकट ओद का ब्रत और तिलकुट धूमधाम से होने लगा बोलिये सकट देव महराद की गणेंगी महराद की गणेंगी महराद की गणेंगी बोलिये गर्पति भगवाने की